दूसरी बात क्या रखनी है, जो आपके ये बच्चे हैं, ठीक है, जो बच्चे हैं और बच्चों से संबंधित जो आपके एग्जाम में क्वेश्चन आए, तो कभी भी आपका जो आंसर रहेगा, कभी भी जो आपके एग्जाम में जो ऑप्शन आपको दिया होगा वो आपका इनके खिलाफ नहीं जाना चाहिए। इस इस मेंटेलिटी के साथ आपको हमेशा आंसर देना है। इसको आपको सबसे सुप्रीम पावर माननी है। जो चीज मैं आपको हमेशा कहता हूं कि बच्चों को आपको सबसे सुप्रीम पावर माननी है। हमेशा कभी भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए तो इनके अगेंस्ट में कभी मत चले जाना, इनके खिलाफ कभी मत चले जाना। पूरी शिक्षण व्यवस्था इनके खिलाफ हो, पूरी दुनिया इनके खिलाफ हो, लेकिन आप इनके खिलाफ कभी मत जाना। तो हमेशा ऐसा आंसर आपको सेलेक्ट करना है जो बच्चों के साथ हो, जो बच्चों की, बच्चों से जुड़ी जो जितनी भी चीजें होती है, चाहे बच्चे की मातृभाषा हो, मदर टंग हो, चाहे बच्चे के विचार हो, तो इनको बढ़ावा देने की बात करता हूं, ठीक है, इनको सम्मान देने की बात करता हूं, इनको अभिव्यक्ति की बात करता हूं, इनको एनकरेज करने की बात करता हूं। तो ऐसे ऑप्शन के साथ हमेशा आपको जाना है, क्योंकि सब चीज इन्हीं के ऊपर टिकी हुई है, तो इनके साथ आपको जाना है। बस ये चीज फॉलो आपको करनी है जो मैंने आपको बताई, और अपनी मेंटेलिटी को चेंज कर लेना लास्ट के एक हफ्ते के लिए, इन बच्चों के लिए कर लेना अपनी मेंटेलिटी को चेंज, आपका CTET का एग्जाम आपका पास हो जाएगा। इतना मैं आपको भरोसा दिलाता हूं अगर आपने लास्ट के हफ्ते भर के अंदर ये चीज को फॉलो करा। देखिए आपके CTET के जो आपके एडमिट कार्ड है आपके जल्दी आने वाले हैं। जो भी आपकी CTET की डेट रहेगी 20 तारीख के बाद एक डेट आपकी डिसाइड हो जाएगी जिसमें जिसमें आपका CTET के एग्जाम स्टार्ट हो जाएंगे। तो एक हफ्ते पहले आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा। तो जिन स्टूडेंट का आपका एग्जाम रहेगा पहली शिफ्ट में, तो एक हफ्ते पहले उनका एडमिट कार्ड आ जाएगा, उसमें आपकी डेट लिखी रहेगी, आपका जो एग्जाम सिटी लिखी रहेगी, वो सब आपका लिखा रहेगा। तो उनके लिए तो बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है, क्योंकि उनके पास तो लगभग एक हफ्ते का भी आपका जो है टाइम ही आपका बचा है। लेकिन उसके बाद जो आपके स्टूडेंट रहेंगे तो वो पेपर का एनालिसिस वगैरह देखते रहना, मैं एनालिसिस वगैरह कराता रहूंगा कि शिफ्ट के अंदर ये क्वेश्चन पूछे गए या इस तरीके का पेपर आया। देखिए आप लोगों में से जितने लोग वीडियो देख रहे हैं उसमें से दो तरीके के बच्चे हैं। एक तो वो है स्टूडेंट जो कई दिनों से CTET के एग्जाम की तैयारी में लगे हुए हैं, कई महीने हो गए उनको तैयारी करते हुए, तो आज की वीडियो को देखने के बाद, उसका इंप्लीमेंटेशन करने के बाद उनके नंबर का जो स्कोर रहेगा वो बढ़ जाएगा। दूसरे वो स्टूडेंट है जिन्होंने अब CTET की तैयारी करना स्टार्ट करी है, तो अगर उन्होंने अब भी CTET की तैयारी करना स्टार्ट करी है और आज की वीडियो को देखने के बाद और इसका इंप्लीमेंटेशन करने के बाद जो जो चीजें आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा, अगर वो चीजें भी उन्होंने कर ली तो भी वो अपना CTET का एग्जाम पास कर सकते हैं। लेकिन जो स्टूडेंट कई महीनों से तैयारी कर रहे हैं उनके मुकाबले में उनके नंबर उतने नहीं आ पाएंगे, बस पास हो जाओगे आप लोग। अगर आप लोग ये सोचोगे भाई मेरे भी 120, 30 या 40 तक नंबर आ जाएंगे, तो वो नंबर आप लोगों के नहीं आ सकते, क्योंकि वो नंबर उनके आएंगे जो वो कई महीनों से बच्चे तैयारी में लगे हुए हैं या उनको काफी टाइम से समय हो गया तैयारी करने का, ठीक है, लेकिन पास हो जाओगे आप लोग। और जिन स्टूडेंट को तैयारी करते हुए कई महीने का टाइम हो गया है, काफी समय से जो लगे हुए हैं, तो उनका नंबर आपके इंक्रीज हो जाएंगे, उनके नंबर बढ़ जाएंगे आज की वीडियो को देखने के बाद।
तो दोनों तरीके के स्टूडेंट के लिए आज की वीडियो महत्वपूर्ण होने वाली है। आज की वीडियो को ध्यान से समझना कि बेसिक सी जानकारी है, बेसिक सी चीजें है जो आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं, बस उनका इंप्लीमेंटेशन कर लेना और एक्स्ट्रा चीजें आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है, ठीक है। तो इससे पहले आपको क्या काम करना है, टारगेट आपके सामने क्या है, सात दिन का मात्र आपके सामने टारगेट है। कितने दिन का? सिर्फ सात दिन का आपके सामने टारगेट है। सबसे पहले आपको क्या काम करना है, जितनी मेरी मैराथन क्लास है जो नए पैटर्न के अकॉर्डिंग मैंने बनाई है, ठीक है, जितनी मेरी मैराथन क्लास है जो मैंने नए पैटर्न के अकॉर्डिंग बनाई है वो आपको फॉलो करनी है, क्योंकि मैं कई दिनों से मैराथन क्लास बनाता आ रहा हूं। तो सबसे पहला काम आपको यही करना है कि आपको मेरे वाली मैराथन क्लास आपको फॉलो करनी है। और ये कहां मिलेगी आपको? ये मिलेगी आपको मेरे यूट्यूब चैनल पर। यूट्यूब पर सर्च मारना Sachin Academy, मेरा यूट्यूब चैनल आ जाएगा। तो वहां पर आप लोग प्लेलिस्ट खोल लेना मेरे यूट्यूब चैनल पर, तो यहां पर आपको मिल जाएगी ये प्लेलिस्ट के अंदर आपको मैराथन क्लास, ठीक है। कहा गया भाई आपका, ये आपको प्लेलिस्ट के अंदर आपको मिल जाएगी, ये मैराथन क्लास का ये फोल्डर मिलेगा, ठीक है। एक दो बचती है उनको जल्दी हो जाएगी, लेकिन ज्यादातर मैंने आपकी सारी करा दी है। तो जैसे ही इसको आप लोग खोलोगे मैराथन क्लास को, तो इसको सामने देखिए आपकी स्क्रीन पर आ गई है। ये 24 घंटे का टाइम ड्यूरेशन है, यानी 24 घंटे के अंदर मैंने ये सभी मैराथन क्लास कराई हुई है। कोई चार घंटे की है, कोई दो घंटे की है, कोई साढ़े तीन घंटे की है। तो 24 घंटे के अंदर सारी मैराथन क्लास मैंने कराई हुई है, ठीक है। तो 24 घंटे के अंदर ये कराई हुई है, यानी दो दिन के अंदर आप लोग इन पूरी मैराथन क्लास को कर सकते हो। और उसके अलावा दो दिन के अंदर आप लोग इसकी रिवीजन कर सकते हो। क्या काम कर सकते हो? दो दिन के अंदर आप इसकी रिवीजन कर सकते हो, यानी कि चार दिन में आप लोग मेरी मैराथन क्लास को कंप्लीट कर सकते हो। इन मैराथन क्लास से बाहर आपका शायद को बहुत कम कंसेप्ट होंगे जो पूछे जाएंगे, ठीक है, गिने चुने कंसेप्ट होंगे, वरना ज्यादातर चीजें आपके एग्जाम में यही से पूछी जाएगी। और अगर आप लोगों ने आज से भी पढ़ना शुरू करा है ना, तो भी आप लोग अपना एग्जाम डेफिनेटली आप लोग निकाल के ले जाओगे, अगर आपने ये वाली मैराथन क्लास भी अगर आपने अटेंड कर ली तो, ठीक है। तो चार दिन में आप लोग मेरी मैराथन क्लास को कंप्लीट कर लोगे, दो दिन में पढ़ लोगे, समझ लोगे, एक ही बार में समझ में आ जाएगी, बार बार आपको समझने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और दो दिन हो गए आपके रिवीजन के, चार दिन में आप लोग ये वाला काम आप लोग कर लोगे, ठीक है। अब तीन दिन, अब तीन दिन में आपको क्या काम करना है, तीन दिन में आप लोगों को जो मैंने आपको अपने नोट्स दे रखे हैं, उन नोट्स के अंदर आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आपको दे रखे हैं। किसके? प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आपको दे रखे हैं। तो प्रीवियस ईयर के जो आपको क्वेश्चन आपको दे रखे हैं, तो उन क्वेश्चन आंसर की आपको प्रैक्टिस करनी है ज्यादा से ज्यादा, क्योंकि तीन दिन के अंदर जितना प्रैक्टिस आप लोग करोगे उतना ही आपको बेनिफिट आपके एग्जाम में आपको देखने को मिलेगा ना। उसके अलावा मॉक टेस्ट प्रैक्टिस करना आप लोग ज्यादा ज्यादा है, जो मेरे वाले मॉक टेस्ट है उस पर कर सकते हो। 120 मॉक टेस्ट मैंने आपको टोटल दे रखे हैं। ये दोनों ही चीजें आपको मेरी साइट पर मिलेगी, वेबसाइट पर मिलेगी। गूगल पर जाना, गूगल पर जाकर लिखना Sachin Academy डॉट कॉम, मेरी वेबसाइट आ जाएगी, जो भी आपको चाहिए वहां पर आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो ये मॉक टेस्ट प्रैक्टिस करना, क्योंकि पेपर आपका ऑनलाइन है तो वहां पर जाकर आपको पता लग जाएगा आप किस तरीके से पेपर आपका ऑनलाइन दिया जाता है। और सेम आपका उसी पैटर्न पर है जिस तरीके का आपका सीबीएसई का आपका पैटर्न होता है। तो मॉक टेस्ट पर आप लोग ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करना। लास्ट के सात आठ दिन के अंदर भी ये वाली चीजें कर ली ना, पांच से ज्यादा आप लोग लेकर आ जाओगे और आप लोगों को यकीन नहीं होगा, शायद कुछ आप लोग इस बात को झूठ समझोगे, हंड्रेड प्लस भी बच्चे लेकर आए हैं, ठीक है, यानी सौ प्लस बच्चे भी लास्ट के हफ्ते दस दिन के अंदर लेकर आए हैं। ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं, एक बच्चे नहीं बहुत सारे बच्चे हैं जो लास्ट के हफ्ते दस दिन के अंदर सौ प्लस का स्कोर जिन्होंने करा है। बस डेडिकेशन होनी चाहिए। और जो बच्चे कई महीनों से पहले की तैयारी कर रहे हैं तो यार उनका स्कोर तो बहुत अच्छा जाना ही है, लेकिन वो अपने स्कोर को बढ़ा सकते हैं इन चीजों का इंप्लीमेंटेशन करने के बाद, क्योंकि उन्हें लास्ट के दिन में अपनी ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करनी है और अपनी रिवीजन करनी है मैराथन क्लास वगैरह को देखकर। तो ये चीजें मैंने आपको बता दी।